San Diego की सड़क पर कैल और उसकी बहन बेकी इस तथ्य पर चर्चा करते हैं कि वे घर से भाग रहे हैं क्योंकि बेकी छह महीने की गर्भवती है और उनके माता पिता इसे अच्छी तरह से नहीं लेते हैं। बेकी अपने निर्णय के बारे में दोबारा अनुमान लगा रही होती है जब वह अचानक बीमार महसूस करने लगती है, इसलिए कैल उसे उल्टी करने के लिए एक चर्च के पास ले जाती है। जब वे जाने वाले होते हैं, बेकी कहती है कि उसे लंबी घास में मदद के लिए चिल्ला रहे एक लड़के की आवाज़ सुनाई देती है। कैल ने कार को चर्च के पास पार्क करने का फैसला किया और भाई बहनों ने बात की, जिससे पता चला कि लड़का कई दिनों से घास में फंसा हुआ है। उसी समय सड़क के किनारे एक किताब दिखाई देती है और घास में एक महिला की आवाज़ भी सुनाई देती है जो लड़के को चिल्लाना बंद करने के लिए कह रही होती है। आवाज़ की मात्रा को देखते हुए कई को लगता है कि लड़का सड़क के पास है और मदद के लिए घास में जाने का फैसला करता है। जब बेकी 911 पर कॉल करने की कोशिश करती है तो वह उसका पीछा करती है, लेकिन फिर जैसे जैसे वो गहराई में जाती है, उसका रिसेप्शन खो जाता है। जब वो अपना फ़ोन नीचे रखती है तो बेकी को एहसास होता है कि उसने कई को घास में खो दिया है। वो अपने भाई का पता लगाने के लिए ज़ोर ज़ोर से बोलना शुरू करती है और उन्हें कार में वापस जाने का सुझाव देती है क्योंकि कुछ सही नहीं लग रहा है। सबसे पहले उन्हें फिर से एकजुट होने की ज़रूरत है, इसलिए बेकी ज़ोर से एक पुरानी शरारती कविता सुनाती है, लेकिन इससे कई भ्रमित हो जाता है। पहले उसकी आवाज़ उसके दाईं ओर से आ रही है, फिर अचानक उसकी आवाज़ उसके बाईं ओर से आ रही है। इसके बाद वे एक दूसरे के स्थान का पता लगाने के लिए सहमत होते हैं। पहली छलांग में वे एक दूसरे को देखते हैं, लेकिन दूसरी छलांग में वे अचानक बहुत दूर हो जाते हैं, भले ही वे चले ना हो। कूदने के बाद बेकी कीचड़ में गिर जाती है और घबराई हुई कई मदद के लिए उसकी ओर दौड़ने का फैसला करती है। अब ये कईल है जो कीचड़ में गिर जाता है और वह ये देखकर चौंक जाता है कि फ्रेडी नाम का एक मरा हुआ कुत्ता है और उसके चारों ओर मक्खियाँ मंडरा रही हैं। ज़ाहिर तौर पर वह कुछ समय से यहाँ है। भाई बहनों को एक दूसरे को खोजने या बाहर निकलने में असमर्थ होने में कई घंटे बीत जाते हैं और जैसे ही सूरज ढलता है, वे स्वीकार करते हैं कि वे घास के मैदान में फंस गए हैं। बेकी अपने भाई को फिर से बुलाने की कोशिश करती है, लेकिन वो वास्तव में थक जाती है, इसलिए वो कई के पहले उसे ढूँढने का इंतज़ार करने बैठ जाती है। अचानक घास के बीच एक खौफनाक आकृति दिखाई देती है, लेकिन वह रॉस नाम का एक आदमी निकला, जो उसे मैदान से बाहर ले जाने में मदद की पेशकश करता है। वो बताता है कि उसे कोई रास्ता मिल गया है, लेकिन वह अभी तक नहीं गया है क्योंकि वह अपनी पत्नी और बेटे की तलाश कर रहा है, जिनकी आवाज़ भाई बहनों ने जल्दी ही सुन ली थी। बेकी उससे सावधान रहती है, लेकिन उसके पास उसकी मदद स्वीकार करने के अलावा कोई अन्य विकल्प नहीं है, इसलिए वे एक साथ कैल की तलाश में जाती हैं। कुछ और समय बीत जाता है और कैल बिना किसी लाभ के बेकी को बुलाता रहता है। जैसे ही वो वहाँ निराश होकर बैठता है, कुछ अचानक उसे चौंका देता है, ये Tobin है, वो लड़का जो पहले मदद के लिए पुकार रहा था। वो कैल को सांत्वना देता है और कहता है कि चीज़ें मर जाने के बाद उन्हें ढूंढना आसान होता है। अजीब बात है, कई पूछता है कि क्या Tobin ही वो व्यक्ति था जिसने उन्हें मैदान में फुसलाया था, लेकिन Tobin का कहना है कि वो और उसका परिवार अंदर गए थे क्योंकि उन्होंने एक आदमी को मदद के लिए पुकारते हुए सुना था और उन्हें नहीं पता कि वे कितने समय से यहाँ हैं। Tobin का कहना है कि उसकी बहन जल्दी मर जाएगी और कई को आश्चर्य होता है कि लड़का कैसे जानता है कि बेकी उसकी बहन है। Tobin जवाब देता है कि चट्टान ने उसे सच बताया है। ज़ाहिर तौर पर यह चट्टान ही है जो आपको घास को सुनना सिखाती है और इसी तरह आप चीज़ों के बारे में जान पाते हैं। फिर Tobin प्राणी कैल को बेकी तक ले जाते हैं। इस बीच रॉस और बेकी उसके बच्चे के बारे में बात करते हैं और रॉस को लगता है कि बच्चे का पिता उसके साथ नहीं है। जैसे ही वे चलते हैं, बेकी को ज़मीन पर दवा की बोतलें और कैंची मिलती हैं। उसे समझ नहीं आता कि वे वहाँ कैसे पहुँचे। जब वो दोबारा देखती है तो उसे पता चलता है कि रॉस अब वहाँ नहीं है। कोई फ़ायदा नहीं होने पर वो उसे कॉल करने लगती है, इसलिए वो कैल को कॉल करना शुरू कर देती है। जैसे ही वो किसी संकेत के लिए चारों ओर देखती है, अचानक कोई चीज़ उसे पकड़ लेती है और घास में ले जाती है। Tobin में वापस वो कैल को एक छोटे से क्षेत्र में ले जाता है जहाँ कोई घास नहीं है और उसके बीच में एक रहस्यमय विशाल चट्टान है। Tobin कैल से इसे छूने का आग्रह करता है, लेकिन जब कैल करीब आता है तो उसे आदिवासी मंत्रों की फुसफुसाहट सुनाई देती है। कैल द्वारा उसे छूने से ठीक पहले बेकी को चिल्लाते हुए सुना जाता है और कैल तुरंत उसकी आवाज़ की दिशा में दौड़ती है। Tobin की उसे वहाँ न आने की चेतावनी को नजरअंदाज करते हुए अचानक दिन साफ़ दिन में बदल जाता है। चर्च वाली सड़क पर एक गैस स्टेशन पर एक ट्रक रुकता हुआ दिख रहा है।
ये बेकी का पूर्व ट्रेविस है, जो भाई बहनों की तलाश में आया है। चूँकि उसे रेलवे स्टेशन पर कुछ नहीं मिला, ट्रेविस ने अपनी यात्रा जारी रखी और बेकी और कैल की कार को चर्च के पास खड़ा पाया। जब वो कार के अंदर देखता है तो उसे कीड़े और धूल दिखाई देती है, जिससे पता चलता है कि वाहन कई हफ्तों से वहाँ है। ट्रेविस ने उनका नाम पुकारना और उनकी तलाश शुरू कर दी, लेकिन कोई प्रतिक्रिया नहीं हुई। इसके बाद वो चर्च में प्रवेश करता है, लेकिन वह भी खाली है। बाहर जाते समय उसे ज़मीन पर एक किताब दिखाई देती है और वह उसे उठाता है और उस पर बेकी का नाम देखता है। ये संदेह करते हुए कि भाई बहन घास के मैदान में घुस गए हैं, ट्रेविस भी अंदर चला जाता है, घास को समेटता है और सूरज का पीछा करता है ताकि वो वापस आने के तरीके पर नज़र रख सके। दुर्भाग्य से हर बार जब वो एक कदम बढ़ाता है तो घास अपने आप खुल जाती है। कुछ कदम चलने के बाद ट्रेविस को एहसास होता है कि सूरज अब सही स्थान पर नहीं है, लेकिन अपने भ्रम की परवाह किए बिना वह रात होने तक चलता रहता है। चूँकि वो थका हुआ है, वह ज़मीन पर लेटने के लिए रुकता है और बेकी की तस्वीर को घूरता रहता है। अचानक कुछ चीज़ ने ट्रेविस को चौंका दिया। ये Tobin कहीं से बाहर आ रहा है। चूँकि लंबी घास में फुसफुसाहट और हँसी सुनी जा सकती है। Tobin ने खुलासा किया कि वह ट्रेविस का नाम जानता है और वह बेकी की तलाश कर रहा है और कह रहा है कि वो उसे उसके पास ले जा सकता है। ट्रेविस उसका पीछा करने में संकोच नहीं करता, केवल मैदान के ठीक बीच में बेकी के मृत शरीर को देखकर अविश्वसनीय रूप से परेशान हो जाता है। जैसे ही ट्रेविस उसके रोने से चिपक जाता है, Tobin समझाता है कि घास मृत चीज़ों को नहीं हिलाती है क्योंकि इससे उन्हें ढूंढना आसान हो जाता है। जब ट्रेविस ने ऊपर देखा, Tobin चला गया। अगली सुबह ट्रेविस उठता है और अपने ठीक बगल में बेकी का शव देखता है। वो उसके शरीर से एक हार उठाता है और फिर से हिलना शुरू कर देता है, लेकिन तभी उसे किसी की आवाज़ सुनाई देती है और वह मदद के लिए पुकारने लगता है। ये Tobin है जो जवाब देता है और ट्रेविस उसे फिर से बुलाता है ताकि लड़का उसे ढूंढ सके। हालाँकि जो Tobin दिखाई देता है वो साफ़ और स्वस्थ दिखता है और वह वहाँ अपनी माँ Natalie, अपने पिता Ross और कुत्ते फ्रेडी के साथ है। इससे पता चलता है कि घास का मैदान किसी प्रकार के Time Loop में फंस गया है। Natalie की चेतावनियों को नजरअंदाज करते हुए अचानक फ्रेडी मैदान में दौड़ता है और Tobin उसका पीछा करता है। उस क्षण ट्रेविस को पता चलता है कि Tobin मैदान छोड़ने में कामयाब हो गया है और वह उसे अंदर वापस न आने के लिए कहने की कोशिश करता है, लेकिन बहुत देर हो चुकी है। लड़का अपने परिवार के लिए आ रहा है। Natalie सोचती है कि वो Tobin को पास से सुन रही है और उसे ढूँढने के लिए समूह से अलग हो जाती है। रात होने तक Ross अकेले अपने परिवार की तलाश कर रहा होता है और उसकी नज़र रहस्यमयी चट्टान पर पड़ती है। अगली सुबह Tobin मदद के लिए चिल्ला रहा है जबकि बेकी और कैल फिर से कार के साथ मैदान के बाहर हैं। हालाँकि इस बार ट्रेविस भी मैदान में है। जब वो बेकी की आवाज़ सुनता है तो वो उसका नाम पुकारता है और दोनों भाई बहन जवाब देने से पहले उसकी बात सुनकर चौंक जाते हैं। ट्रेविस उन्हें बताता है कि वो उनकी तलाश में आया था, जिस पर बेकी के लिए विश्वास करना कठिन है। अचानक उन्हें बेकी की कविता सुनाते हुए Tobin की आवाज़ सुनाई देती है और ट्रेविस अंततः लड़के को ढूँढने के लिए उसका पीछा करता है। बेकी भी वही काम करती है और ट्रेविस के साथ फिर से जुड़ जाती है, जिससे वह क्षण अजीब हो जाता है। कुछ ही समय बाद कई भी आता है और उसे यह तथ्य स्पष्ट रूप से पसंद नहीं आता कि ट्रेविस वहाँ है। उसी समय समूह को फ्रेडी का शव मिलता है। भ्रम को और बढ़ाने के लिए ट्रेविस भाई बहनों को बताता है कि वे दो महीने से लापता है, लेकिन वे उस पर विश्वास नहीं करते क्योंकि उनके दृष्टिकोण से वे केवल दो दिन पहले ही चले गए थे। अचानक बेकी को ऐसा महसूस होता है कि कोई उन्हें देख रहा है और कहता है कि उन्हें जाने की जरूरत है, इसलिए ट्रेविस लड़के को बाहर निकलने का रास्ता ढूँढने के लिए Tobin को अपने कंधों पर उठाता है। सौभाग्य से उसे कुछ दूरी पर एक इमारत दिखाई देती है और वे उसकी ओर चलना शुरू कर देते हैं। कैल ने ट्रेविस से पूछा कि क्या उसने उनके बारे में किसी को बताया था, इस उम्मीद में कि कोई उनकी तलाश में आएगा, लेकिन दुख की बात है कि ट्रेविस ने किसी को नहीं बताया। उस समय बेकी को अपने पेट में कुछ दर्द महसूस होता है, जिससे ट्रेविस बच्चे के बारे में पूछने के लिए प्रेरित होता है। बेकी उसे बताती है कि यह एक लड़की है और उसे बच्चे की हलचल महसूस करने के लिए पेट छूने देती है। अचानक एक फोन बजता है और वे बेकी जैसी आवाज से कॉल आने पर चौंक जाते हैं, जो रोते हुए उनसे कहती है कि कैल को ट्रेविस को चोट न पहुंचाने दें क्योंकि वे बार बार वही गलती करते रहेंगे। ये सब अविश्वसनीय लगता है और समूह चलते रहने का फैसला करता है, इस बात से अनजान कि कोई उन्हें घास के बीच से देख रहा है। कुछ कदम बाद बेकी कीचड़ में फिसल जाती है और जैसे ही वो गिरती है, उसे एक बच्चे, लंबी घास और अजीब लोगों के रहस्यमय दृश्य दिखाई देते हैं, जो उसकी ओर आते हैं, जिससे वह भयभीत हो जाती है और बेहोश हो जाती है। कई और ट्रेविस उसकी ओर दौड़ते हैं, लेकिन उसी समय रॉस आता है और उसकी भी मदद करने की कोशिश करता है और कहता है कि वो उन्हें बाहर ले जा सकता है। ट्रेविस उसे उस इमारत के बारे में बताता है जो उन्होंने देखी थी और Tobin को फिर से उठाता है, लेकिन इस बार वह इमारत नहीं देख सकता है। हर जगह केवल घास है। रॉस रहस्यमय तरीके से कहता है कि वहाँ चीज़ें इसी तरह काम करती हैं। समूह चलता रहता है और अंततः वे फिर से चट्टान पर पहुँच जाते हैं। इस बार उन्होंने देखा कि पूरी चट्टान पर नक्काशी है और किसी तरह रॉस को पता चला कि यह एक उच्च ज्ञान को संदर्भित करता है, जिसे वह छूते ही समझा देता है। हर कोई सोचता है कि रोसी डरावना है और वह कई से भी चट्टान को छूने का आग्रह करता है, ये कहते हुए कि उसे भी ज्ञान प्राप्त होगा। ऐसा होने से पहले Natalie घास से बाहर आती है और उसे रोकती है और अपने पति को उनसे दूर रहने के लिए कहती है। वो स्पष्ट रूप से उससे डरती है और दूसरों को बताती है कि रॉस झूठ बोल रहा है। ये समझाने से पहले कि उसने बेकी और रॉस को पहले देखा था, लेकिन बेकी जीवित नहीं थी और रॉस ने Natalie को चोट पहुँचाने की कोशिश की थी। रॉस इससे इनकार करता है और जब वे बहस करते हैं तो बेकी फिर से सपने देखती है, लेकिन इस बार वो रॉस को घास में बहुत अलौकिक दिखती है। भयभीत बेकी ट्रेविस और कैल से कहती है कि उन्हें चले जाना चाहिए। वे Natalie और Tobin को अपने साथ ले जाने की कोशिश करते हैं, लेकिन रॉस अभी भी उन्हें चट्टान को छूने के लिए प्रेरित करने की कोशिश कर रहा है। ट्रेविस ने इसे काट दिया, जिससे एक बहस शुरू हो गई, जो जल्द ही एक शारीरिक लड़ाई में बदल गई। जैसे ही लोग मारपीट करते हैं, बेकी कैल से ट्रेविस की मदद करने के लिए कहती है, लेकिन कैल मना कर देता है। जब वे लड़ते हैं, रॉस आग्रह करता रहता है कि ट्रेविस को चट्टान को छूना चाहिए और अंत में लड़ाई जीतने के लिए उस पर काबू पा लेता है। इसके बाद रॉस ने Natalie पर हमला किया और दिखाया कि उसने वास्तव में सब कुछ खो दिया है जब उसने अपने नंगे हाथों से उसके सिर पर प्रहार किया। समूह के बाकी सदस्य रॉस से दूर भागते हैं और फ्रेडी को ढूंढते हैं, इसलिए वे उसका तब तक पीछा करना शुरू कर देते हैं जब तक कि वे एक परित्यक्त इमारत तक नहीं पहुँच जाते। एक बार जब वे अंदर पहुँचते हैं, ट्रेविस और कैल इस गड़बड़ी के लिए एक दूसरे को दोषी ठहराते हैं और बहस शुरू कर देते हैं। कैल ने बेकी को छोड़ने के लिए ट्रेविस को दोषी ठहराया, उस पर आरोप लगाया कि वह बेकी से बच्चे को खत्म करना चाहता था और ट्रेविस ने यह कहकर जवाब दिया कि कैल के मन में उसकी बहन के लिए शरारती भावनाएँ हैं, जिसके कारण कैल ने एक मुक्का मारा और लड़ना शुरू कर दिया। उस पल में रॉस पकड़ लेता है और दरवाज़ा तोड़ने की कोशिश करता है। समूह तुरंत सीढ़ियों से छत पर जाता है और उस क्षेत्र के चारों ओर देखता है, जहाँ उन्हें मैदान के पार चर्च दिखाई देता है। दुर्भाग्य से उन्हें वहाँ तक पहुँचने के लिए घास से होकर गुजरना पड़ेगा, इसलिए वे दूसरी योजना निकालने की कोशिश करते हैं। अचानक ट्रेविस ने फ्रेडी को दौड़ते हुए देखा, लेकिन जब वह घास में चला गया तो कुत्ता गायब हो गया। इससे उन्हें लगता है कि लूप में एक छेद है जो उन्हें बाहर ले जा सकता है। अधिक सुराग ढूँढने की कोशिश करते हुए ट्रेविस ने छत के किनारे पर खड़े होकर मैदान को करीब से देखा, जिससे वो फिसल गया। कैल नोटिस करता है, लेकिन वो उसे बचाने के लिए कुछ नहीं करता है और ट्रेविस ज़मीन पर गिर जाता है। ये सब Tobin द्वारा देखा जाता है और जब कैल की नज़र लड़के पर पड़ती है तो वह खुद को समझाने की कोशिश करता है। हालाँकि उसी क्षण रॉस करीब आने लगता है। समूह फिर से चलता है, लेकिन बेकी ट्रेविस के बारे में पूछती है और उसके बिना जाने से इनकार कर देती है। जब कैल कोई उत्तर नहीं दे पाता तो बेकी को संदेह हो जाता है कि उसने ट्रेविस के साथ कुछ किया है और वह अपने भाई से दूर चली जाती है। कैल उसका पीछा करने की कोशिश करता है, लेकिन रॉस अचानक उसे पकड़ लेता है, जिससे पता चलता है कि वह ट्रेविस घटना के बारे में सच्चाई जानता है। कैल भागने की कोशिश करता है, लेकिन रॉस उसे जाने नहीं देता और उसे ज़मीन पर गिरा देता है क्योंकि वह अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है। उस समय घास के मैदान में कई शव दिखाई देते हैं। ट्रेविस जीवित हो जाता है और वह फिर से बेकी की तलाश करने के लिए उठता है। वो उसका नाम लेकर चिल्लाता है और वह जवाब देती है, लेकिन वे एक दूसरे को नहीं देख पाते।
हार मानकर वे दोनों घास में लेट जाते हैं और फिर से अपने बच्चे के बारे में बात करते हैं, इसलिए ट्रेविस का कहना है कि वो बच्चे को रखने के बेकी के फैसले से खुश है। हालाँकि बेकी ने कबूल किया कि वो बच्चे को नहीं रखने वाली थी और इसीलिए वे सैन डिएगो जा रहे थे। वहाँ एक परिवार था जो बच्चा चाहता था। परेशान, ट्रेविस ने कसम खाई कि वो कोई रास्ता खोज लेगा। अचानक रॉस आता है और बेकी पर हमला करता है। संघर्ष में बेकी ज़मीन पर मिली कैंची को पकड़ने में सफल हो जाती है, लेकिन रॉस तुरंत उसे निहत्था कर देता है। फिर वो उसका फ़ायदा उठाने के इरादे से उसे गंदगी में ले आता है, लेकिन इससे बेकी को फिर से कैंची पकड़ने और रॉस की आँख में वार करने का मौका मिल जाता है। जैसे ही बारिश शुरू होती है, बेकी जितनी तेज़ी से संभव हो दौड़ती है, तभी वो घबरा जाती है जब वो देखती है कि दर्जनों घास वाले लोग हर तरफ़ से उसकी ओर आ रहे हैं। ये अजीब लोग उसे पकड़ लेते हैं और घास में खींच लेते हैं। कुछ क्षण बाद बेकी खुद को चट्टान के सामने कीचड़ में पड़ा हुआ पाती है। वह अपना फ़ोन निकालती है और कॉल करती है, जो वही साबित होता है जो उन्होंने कई को ट्रेविस को चोट न पहुँचाने देने के बारे में पहले सुना था। अचानक घास वाले लोग वापस आते हैं और बेकी को घेर लेते हैं क्योंकि वह दर्द से चिल्लाती है, क्योंकि उसके शरीर ने बच्चे को जन्म देने का फैसला कर लिया है। दर्शन फिर आते हैं और यह जन्म चट्टान पर बने चित्रों से मेल खाता है। बहुत ज़ोर देने के बाद बेकी ने बच्चे के रोने की आवाज़ सुनी, लेकिन वो उसे देख नहीं पाई। अचानक ज़मीन हिलती है और चट्टान और उसके बीच एक विशाल खाई में खुल जाती है। बेकी किनारे पर खड़ी होती है और अंदर देखती है, जहाँ वह देखती है कि कई लोग बाहर आने की कोशिश करते हुए एक पुराने पेड़ की शाखाओं से चिपके हुए हैं। बेकी चिल्लाती है और पीछे हटती है, इससे पहले कि थकावट उस पर हावी हो जाए और वो बेहोश हो जाए। कुछ देर बाद वो अपनी आँखें खोलती है और बच्चे के बारे में पूछती है। चौंकाने वाली बात यह है कि कई ही जवाब देता है और उसे शांत करता है और थोड़ा पानी देता है। वो एक बच्चे को भी पकड़ता है और उसे दिखाता है, जिससे बेकी को राहत मिलती है। जैसे ही वो फिर से अपनी आँखें बंद करती है, कई उसे खाना खिलाना शुरू कर देती है और बेकी इतनी भूखी होती है कि वो सब कुछ खा लेती है। कई कहती है कि यह घास और बीज है, लेकिन बेकी सोचती है कि इसका स्वाद किसी और चीज़ जैसा है और वह तब घबरा जाती है जब उसे पता चलता है कि वो मानव मांस खा रही है और कई वास्तव में रॉस है। इस बीच ट्रेविस बुरी तरह घायल हो गया है, फिर भी वो बेकी को खोजता रहता है। आखिरकार वो उसे ज़मीन पर अकेला पाता है और जब बेकी बच्चे के बारे में पूछती है तो ट्रेविस उसके पेट को छूता है और महसूस करता है कि बच्चा चला गया है। जैसे ही वो दुख में रोता है, Tobin फिर से प्रकट होता है और उसे बताता है कि रॉस ने सभी को मार डाला। वो ये भी समझाता है कि रॉस कभी रुकने वाला नहीं है और वह उन्हें बार बार मारेगा। भयभीत Tobin रोने लगता है, इसलिए ट्रेविस उसे गले लगाता है और कहता है कि वो किसी को भी उसे चोट नहीं पहुँचाने देगा। बाद में ट्रेविस चिल्लाता है और रॉस से पूछता है कि क्या वो उसे मारना चाहता है। रॉस तुरंत घास से प्रकट होता है और ट्रेविस पर हमला करता है। Tobin की रोकने की अपील को नजरअंदाज करते हुए उसे मारने की कोशिश करता है। रॉस ट्रेविस पर हड्डी से हमला करता है और अपने बेटे के पीछे जाने से पहले उसे पराजित कर देता है। Tobin भागने की कोशिश करता है, लेकिन रॉस उसे पकड़ लेता है और उसे चट्टान को छूने के लिए मजबूर करने की कोशिश करता है। अचानक बेकी उठती है और रॉस को पीछे से मारती है, जिससे Tobin गिर जाता है और बेकी फिर से गिर जाती है। उसी समय ट्रेविस भी खड़ा हो जाता है और रॉस पर हमला करता है, उसके सिर को चट्टान से टकराता है और अंत में उसकी गर्दन के चारों ओर कुछ घास बांधकर उसे मार डालता है। फिर ट्रेविस बेकी के पास जाता है और रोते हुए उसे पकड़ लेता है। यह नहीं पता कि और क्या करना है। ट्रेविस चट्टान के पास पहुँचता है क्योंकि Tobin उसे चेतावनी देता है कि अगर उसने इसे छुआ तो वो वहाँ से नहीं निकल पाएगा। ट्रेविस उसे अनदेखा करता है और फिर भी उसे छूता है, जिससे उसे अजीब महसूस होता है। अचानक चट्टान से एक लाल रोशनी निकलती है और पूरे मैदान में फैल जाती है, मानो क्षेत्र को साफ़ कर रही हो। ट्रेविस अब रॉस की तरह डरावना दिखता है, जिससे Tobin डर जाता है। लड़का भागने लगता है, लेकिन ट्रेविस उसे रोकता है और उसे अपने साथ आने के लिए कहता है। रॉस झूठ नहीं बोल रहा था। चट्टान ने ट्रेविस को घास के मैदान का ज्ञान दिया था। वो Tobin को प्रवेश द्वार के पास ले जाता है और उसे बेकी और कई को चेतावनी देने के लिए बाहर जाने के लिए कहता है ताकि वे दोबारा मैदान के अंदर न आए। उम्मीद है कि यह लूप को नष्ट कर देगा। फिर वो Tobin को।
बेकी का हार देता है और उसे मैदान से बाहर धकेल देता है। पलक झपकते ही Tobin चर्च की अटारी में प्रकट हो जाता है। वो दरवाज़ा खोलता है और बाहर जाता है, जहाँ वो सड़क पर बेकी और कैल की कार खड़ी देखता है। वे मैदान में प्रवेश करने ही वाले हैं क्योंकि उन्होंने किसी को मदद के लिए पुकारते हुए सुना, लेकिन Tobin उनके पास दौड़ता है और उन्हें रोकता है। ये बहुत अजीब लगता है क्योंकि यह उसी की आवाज़ है जो घास से भी आती है और भ्रमित कई घास के पास आने लगता है। Tobin बेकी से उसे रोकने की भीख माँगता रहता है और अपनी कहानी को साबित करने के लिए वो उस हार का खुलासा करता है जो ट्रेविस ने उसे दिया था। बेकी हैरान हो जाती है क्योंकि वो इसकी तुलना अपने हार से करती है और जब Tobin ट्रेविस के नाम का उल्लेख करता है तो अंततः बेकी के लिए अपने भाई को रोकने के लिए ये पर्याप्त है। बाद में बेकी कैल को जाने के लिए मना लेती है और वे Tobin को अपने साथ कार में ले जाते हैं। हालाँकि सैन डिएगो जाने के बजाय बेकी ने उसे वापस जाने के लिए कहा क्योंकि उसने बच्चे को रखने का फैसला किया है। मैदान में ट्रेविस बेकी की बातें सुनता है और इस बदलाव से खुश होता है, इसलिए वो लेट जाता है और घास को अपने ऊपर ढकने देता है।